आज हम एक ऐसी mithai बनाएँगे जिसे देखकर आपके मुँह में पानी आ जाएगा। हम आज हम बनाएँगे एकदम टेस्टी, हेल्दी, बनाने में बहुत ही आसान rose kharvas. बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आप एक बार खा लेंगे तो बार-बार बनाने का और खाने का मन करेगा। चलिए तो लास्ट तक बने रहिएगा।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रियंका डल। मेरे चैनल Veg Food Lover में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए तो आज की डिश बनाना शुरू करते हैं।
rose kharvas बनाने के लिए पहले हम क्या करेंगे, हंग Curd बना करके तैयार करेंगे। मैंने एक बाउल ले लिया, उसके ऊपर डालेंगे हम कोई भी छन्नी डाल देंगे। आप चाहे तो चाय पौनी भी ले सकते हैं। मेरे पास ये एक टोकरी थी जाली वाली, तो मैंने वो ले लिया। इसके ऊपर डालेंगे कोई भी कॉटन का कपड़ा या कोई भी मलमल का कपड़ा आप ले सकते हैं। ये मैंने दही ले लिया है, 2 cup दही डाल देंगे इसमें और इसे बंद करके चारों कोनों से पकड़कर इसे बंद कर देंगे। ये देखेंगे अच्छे से बंद कर देंगे इसे। ये देखेंगे मैंने अच्छे से इसे बंद कर दिया। आप देख सकते हैं कि बंद करते ही दही में से जो पानी है वो निकलने लगा है। ये देखिए जाली वाली टोकरी थोड़ी सी ऊँची होनी चाहिए ताकि जो पानी है वो नीचे निकल जाए। अब इस पर कोई भी भारी चीज़ आप रख दीजिए, कोई भी थोड़ी हैवी वेट की हो, इसके ऊपर रखेंगे तो आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप 2 से 3 घंटे भी रख सकते हैं। ये देखेंगे मैंने पूरी रात के लिए इसे रखा था और पूरी रात हो गई है। ये देखेंगे आप देख सकते हैं कि कितना इसमें से पानी निकल गया है। अब इसे खोलेंगे, आप देख सकते हैं कि हमने 2 cup दही डाली थी, अब कितनी लग रही है, 1 cup जितनी ये हंग Curd बन गई है। ये देखेंगे एकदम सॉफ्ट पनीर की तरह ये बन जाती है। ये देखेंगे अब मैंने इसे एक कटोरी में निकाल लिया है। अब हम बाकी सामान भी ले लेंगे। ये देखेंगे मैंने 1 cup दूध ले लिया है, फुल फैट दूध ले लिया है मैंने 1 cup. और फिर मैंने ले लिया है Condensed Milk, 3/4 cup लिया है। और फिर मैंने ये ले लिया है Milk Powder आधा cup. और फिर मैंने ये ले लिया है इलायची का पाउडर 1/4 चम्मच। और ये मैंने ले लिया है गुलाब शरबत यानी Rose Syrup 2 चम्मच। और ये कुछ मैंने ले लिया है गुलाब की पत्तियाँ, ताज़े गुलाब की पत्तियाँ मैंने ले ली है। आपके पास चाहे तो सूखी हुई है तो आप वो भी ले सकते हैं। और ये हंग Curd ली थी, अब वो तो आपको पता ही है, 1 cup है ये हंग Curd. और फिर एक बाउल ले लेंगे, उसमें पहले डालेंगे हम दूध। दूध डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे Milk Powder और इसमें हम हंग Curd डाल देंगे। फिर इसमें हम डाल देंगे Condensed Milk. फिर इसमें हम डाल देंगे गुलाब शरबत।
इलायची पाउडर, सब कुछ मैंने इसमें मिक्स करके डाल दिया है। अब इसमें हम क्या करेंगे, विस्कर से अच्छे से इसे फेंट देंगे। एकदम स्मूथ होने तक इसे हमें मिक्स करते रहना है। कोई भी गांठ इसमें नहीं होनी चाहिए, एकदम स्मूथ सा मिक्स तैयार होना चाहिए। ये देखिए कि मिक्स करते जाएंगे। अगर मान लो आपसे मिक्स नहीं हो पा रहा है, आपके जो लम्स हैं वो रह गए हैं, तो आप क्या करें, जो मिक्सी होती है, मिक्सी का जार होता है, आप उसमें भी डाल के कर सकते हैं। एकदम झटपट से बन करके तैयार होगा। मैं इसमें डालूंगी red food colour two drop. आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, पर पिंक पिंक दिखने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ। ये देखेंगे अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। आप देख सकते हैं कि कितना स्मूथ सा बैटर बन करके तैयार हो गया है। कोई भी लम्स नहीं है इसमें, ऐसा ही आपका भी होना चाहिए। ये देखेंगे अब हम ले लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में डाल देंगे हम पानी, दो से तीन cup पानी डाल देंगे। मिक्स तैयार करने से पहले आपको कढ़ाई रख देनी है और गर्म करने के लिए गर्म अच्छे से हो जानी चाहिए। ये देखिए इसमें हम एक स्टैंड रखेंगे। फिर से थोड़ा ऊंचा करने के लिए एक स्टैंड मैंने और रख दिया है। अब इसे क्या करेंगे हम ढक करके छोड़ देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। इतने में जो हमारे पानी है वो गर्म हो जाएगा। ये देखेंगे मैंने एक प्लेट ले ली है, उसे अच्छे से घी से ग्रीस कर लेना है। अच्छे से घी से मैंने ग्रीस कर लिया है, चाहे तो आप ऑयल से भी कर सकते हैं। फिर सारा जो मिक्स है इसमें डाल देंगे हम। ये देखेंगे मैंने सारा मिक्स जो है डाल दिया है। अब इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ी सी गुलाब की पत्तियाँ और थोड़ा सा डाल देंगे पिस्ता और इलायची का पाउडर डाल देंगे। अब देखेंगे जो हमारी कढ़ाई है वो अच्छे से गर्म हो चुकी है, हम देख सकते हैं। अब इसके अंदर हम रख देंगे और इसे क्या करेंगे, हमें ढक कर पकाना है। ढक कर हमें इसे तीस से पैंतीस मिनट के लिए पका लेना है। ये देखेंगे मैंने प्लेट को अच्छे से ढक दिया है। अब इसे हम क्या करेंगे, ऊपर से कवर कर देंगे, गैस को स्लो कर देंगे और thirty to thirty five minute तक इसे पकाएंगे। ये देखेंगे तीस मिनट के बाद देखेंगे तो अच्छे से ये स्टीम हो चुका है। अब ऊपर से प्लेट हटा देंगे, ये सावधानी से करना पड़ेगा, बहुत ही गर्म है। ये देखेंगे आप देख सकते हैं कि अच्छे से ये फूल करके तैयार है। जितना देखने में अच्छा लग रहा है उतना भी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। ये देखेंगे आप नाइफ से या टूथपिक से देख सकते हैं। ये देखेंगे नाइफ पे बिल्कुल नहीं चिपक रहा, तो यानी ये स्टीम हो चुका है। अब इसे हम निकाल देंगे और इसे क्या करेंगे, हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। बहुत गर्म है अभी, अभी नहीं निकाल पाएंगे इसमें से, ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये देखेंगे थोड़ी देर के बाद देखेंगे तो ये अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसे हम क्या करेंगे, कट करेंगे।
आप अपनी मर्ज़ी से कट कर सकते हैं, जिस शेप में चाहे कट करना। मैं इसे चौरस पीस में कट करूँगी। ये देखेंगे, आप देख सकते हैं कितने अच्छे से कट हो रहा है नाइफ से, कोई भी चिपक नहीं रहा है। ये देखेंगे सारा ऐसे ही कट कर देंगे फटाफट से। ये देखेंगे मैंने सारे पीसेस कट कर लिए हैं अच्छे से। ये हमारा rose kharvas बन करके तैयार है गाइस। आप भी रेसिपी ट्राई कीजिए। आपको रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching. राधे राधे जी।